जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नवंबर माह के तीसरे सप्ताह के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए 16 नवंबर से 22 नवंबर तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रह नक्षत्रों की क्या स्थितियां होंगी, कौन-कौन से ग्रह अपनी राशि बदलेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से इस वीडियो में। कुंभ राशि के लोगों के लिए जो स्थितियां हैं वो किस तरह से इस सप्ताह में निर्मित हो रही हैं। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों, 16 नवंबर से और 22 नवंबर तक ग्रहों का राशि परिवर्तन होने वाला है। तीन ग्रह, तीन बड़े ग्रह अपनी राशि परिवर्तित करेंगे और उनका प्रभाव आपके जीवन पर इस समय से देखने को मिलेगा। सबसे पहले 16 नवंबर को सूर्य, जो कि जगत पिता आत्मा के कारक ग्रह हैं, उनका राशि परिवर्तन होगा। उसके बाद शुक्र 17 नवंबर को अपनी राशि बदलेंगे, कन्या राशि से निकलकर तुला राशि में आ जाएंगे और सूर्य तुला से निकलकर वृश्चिक में। इसके बाद 20 नवंबर जो सबसे बड़ा परिवर्तन है, यानी गुरु बृहस्पति का परिवर्तन है। गुरु बृहस्पति इस समय 20 नवंबर को अपनी राशि धनु राशि से निकलकर मकर राशि शनि के साथ युति करने वाले हैं। इस ये जो युति है शनि और गुरु की, ये बेहद विशेष युति रहने वाली है। दोस्तों, शनि आपकी राशि के स्वामी हैं और साढ़े साती आपकी चल रही है। शनि के साथ अब गुरु का आना, धन के कारक ग्रह का, आर्थिक स्थिति के कारक ग्रह का आना कुछ नए परिवर्तन आपके जीवन में लेकर आएगा इस सप्ताह से। और ये जो स्थितियां होंगी, शुक्र जो कि सुख के स्वामी हैं, इनका भी प्रभाव इस दौरान आपके भाग्य भाव में आने से शुक्र का प्रभाव भी होगा। तो शुक्र आपके लिए इस सप्ताह से ही बेहद शुभ रिजल्ट देने वाला साबित होगा और दिसंबर तक शुक्र यहाँ आपके भाग्य भाव में रहने वाले हैं। और जो सूर्य का राशि परिवर्तन है, सूर्य तुला राशि से निकलकर आपके 10वें भाव में प्रवेश करने वाले हैं, तो इनका प्रभाव भी आपके लिए ठीक ठाक रहेगा। तो इन तीनों का ग्रहों का प्रभाव किस तरह से आपके जीवन पर इस सप्ताह होगा, तो देखिए, ये जो सप्ताह है ये आपकी राशि वाले लोगों के लिए मिले जुले समय लेकर आएगा। इस दौरान आप जो भी कार्य सोच समझ कर करेंगे, समझदारी से करेंगे, धैर्य के साथ करेंगे, उन सभी कार्यों में आपको सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। बड़े कार्यों के लिए आपको बड़ी कार्य योजना बनाने की एक विकल्प आपके सामने आएगा।
जिससे आपको सफलता के संकेत मिलने शुरू होंगे। देखिए, आप उत्साहित होंगे काम को लेकर, आत्मविश्वासी भी होंगे, लेकिन अति आत्मविश्वासी या अति उत्साह से आपको बचना होगा, क्योंकि जब किसी चीज़ की अति हो जाती है तो वो आपके कामों को बिगाड़ना शुरू कर देता है। तो ऐसे में आपको थोड़ा साहस रखना है। इस दौरान कुछ लोगों को कहीं निवेश करने के बारे में कुछ ऐसी जानकारियाँ प्राप्त हो सकती हैं कि आपको कहीं निवेश करने का मौका मिले, लेकिन देखिए, जो भी निवेश करना है सोच समझ कर करें, वरना हानि का सामना करना पड़ सकता है। निर्माण कार्यों से जो जुड़े लोग हैं, प्रॉपर्टी के कार्यकाल से जुड़े लोग हैं, उन लोगों के लिए समय बेहद अनुकूल है। उनके लिए अच्छी डील इस समय मिल सकती हैं। जो ठेकेदारी का काम करते हैं तो उनके लिए किसी बड़े लाभ की स्थितियां बन रही हैं। ज़मीनी जुड़ाव से जो लोग हैं, जो ज़मीन की खरीद फरोख्त करते हैं, उनके लिए बहुत अच्छे लाभदायक स्थितियां इस सप्ताह में निर्मित हो रही हैं। अपने मन को थोड़ा सा नियंत्रित करके चलें, क्रोध से बचना होगा। मन को जितना आप नियंत्रित कर पाएंगे उतना अच्छा आपके लिए इस दौरान समय रहने वाला है। आपके कार्य में, आपके व्यापार में तेजी रहेगी, आपकी आय भी इस सप्ताह में अच्छी बनी रहेगी। अभी ये जो अभी त्योहारों का समय था ये निकला है, इसके बाद आप फिर से अपने काम पर लौटेंगे और अपने काम काज में अपना मन लगाने की कोशिश करेंगे। इस दौरान आप अपने विरोधियों को हरा पाएंगे, अपने विरोधियों को पीछे छोड़ेंगे, अपनी जिम्मेदारियों में आप वृद्धि करेंगे। संतान से किसी प्रकार की खुशी की प्राप्ति हो सकती है। जो आप योजना बनाते हैं, जो योजनाएं आप बना रहे हैं, उनमें आपको सफलता मिलेगी। कुछ नए लाभकारी संपर्क प्राप्त होंगे और नए वाहन खरीदने का मन आपका इस दौरान बन सकता है। प्रोफेशन में देखिए, नौकरी में परिवर्तन का योग बना हुआ है। कुछ लोगों को नौकरी में परिवर्तन देखने को मिल सकता है। जो कारोबारी हैं इस राशि के, उनके लिए यात्राओं का योग है इस सप्ताह। यात्राएं आपके लिए लाभदायक रहेंगी, लेकिन आपको सावधानी रखनी होगी। यात्राओं में अपने सामान आदि का आपको सा, सावधानी रखनी है। विद्यार्थियों की यदि बात करें इस सप्ताह में, बेकार की बातों में बिल्कुल भी समय ना गंवाएं। बेकार की बातों में ध्यान आपका ज़्यादा जा सकता है। अगर आप मनचाहे परिणाम पाना चाहते हैं तो व्यर्थ के समय को बिताना बंद करें और अपनी पढ़ाई पर फोकस करना आज से ही शुरू करें। यदि प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन की बात की जाए, ये सप्ताह लव लाइफ में एक नई सोच के साथ आपके लिए अच्छा संकेत लेकर आया है। आप अपना फोकस रखेंगे किसी फैसले को करने के लिए। अपने साथी के साथ कहीं घूमने फिरने का मन भी इस दौरान बना सकते हैं। सप्ताह के अंत में बाहर घूमने फिरने का अगर आप कहीं प्लान करते हैं तो उसको टाल देने में आपकी भलाई होगी, क्योंकि ये सप्ताह का अंत किस कहीं बाहर जाने के लिए अनुकूल समय नहीं है। बाकी इस समय अवधि में जो ग्रहों का योग है वो आपके लिए बहुत अच्छे लाभ देने वाला साबित होगा, क्योंकि शुक्र जो है वो कन्या राशि से निकलकर तुला राशि यानी कि आपके भाग्य भाव में आ रहे हैं और ये आपके इस दौरान प्रेम संबंधों को मजबूती देंगे, साथ ही जो शुक्र हैं वो आपके सुखों में वृद्धि करते हुए दिखाई देंगे। यदि हम गुरु की बात करें तो गुरु का जो गोचर है ये आपके राशि के स्वामी शनि के साथ होगा। शनि के साथ गुरु की जो युति है वो आपके कर्म को प्रभावित करेगी, यानी जो आप मेहनत करते हैं उस मेहनत का पूरा फल गुरु आपको दिलाने वाले हैं। देखिए, जब भी साढ़े साती होती है तो उसके नेगेटिव प्रभाव ही नहीं होते, उसके जो पॉजिटिव प्रभाव हैं वो भी देखने को मिलते हैं। जैसे गुरु अब शनि के साथ बैठेंगे, शनि की साढ़े साती का प्रथम चरण आपके ऊपर है, लेकिन गुरु यहाँ आपके कामों का फल देंगे, क्योंकि गुरु जो है वो धैर्य से कर्मों का फल देते हैं और शनि जो है वो बड़ी ही क्रूरता से ग्रहों का जो आपके कर्म है उनका फल देते हैं। तो दोनों ही कर्म का फल देने वाले ग्रह हैं, लेकिन जो दोनों की बॉन्डिंग होगी वो बहुत अच्छी होगी, क्योंकि दोनों सम ग्रह हैं, एक दूसरे से शत्रुता नहीं रखते। और जब शनि के घर में बैठे हुए हैं गुरु, तो यहाँ आपके हर कर्म का फल आपको मिलेगा, हर मेहनत का रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। इसलिए अपने कर्म पर आपको ध्यान देना है, अपनी मेहनत पर आपको ध्यान देना है, अपने प्रयास आपको करने हैं। खासतौर से विद्यार्थियों को जो बाहर जाकर पढ़ना चाहते हैं या प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये गोचर बहुत मायने रखता है। उनको अगर अपने जीवन में अपने लक्ष्य को वो पाना चाहते हैं या विदेश जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो पूरे प्रयास करें, उन प्रयासों का रिजल्ट आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। इस दौरान गुरु आपके लिए संतान प्राप्ति का योग भी बना रहे हैं। संतान प्राप्ति के योग भी आपके लिए बने हुए हैं। आपकी संतान से कुछ खुशी की बातें भी आपको इस दौरान सुनने को मिल सकती हैं। और सूर्य का जो गोचर इस सप्ताह की शुरुआत में होने वाला है, उसका प्रभाव भी आपके जीवन में देखने को मिलेगा। सूर्य के जो कुछ उपाय हैं जो आपको इस दौरान जरूर करने चाहिए, जैसे आपको गेहूं का दान या गुड़ का दान आपको जरूर करना चाहिए। प्रतिदिन सूर्य को नमस्कार करें।